नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल 8 मार्च को महिलाओं के सम्मान में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। बता दें, इसका मुख्य उद्देश्य महिलाओं के सम्मान और अधिकार के प्रति लोगों को जागरूक करना है। इस दिन दफ्तरों, स्कूल, सरकारी संस्थानों आदि जगहों पर महिलाओं का सम्मान भी किया जाता है ताकि वो इस दिन खास महसूस कर सके। बता दें, साल 2021 की बात की जाए तो इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को women in leadership and equal future in a COVID nineteen world की थीम पर मनाया जा रहा है। महिला नेतृत्व कोविड नाइन्टीन की दुनिया में एक समान भविष्य को प्राप्त करना विषय कोविड परिस्थितियों के बीच चुना गया है। मौसम विभाग के अनुसार 8 मार्च से राज्य के विभिन्न हिस्सों में बादल छाने की संभावना जताई जा रही है। विभाग के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 8 मार्च को रांची, रामगढ़, हजारीबाग, गुमला, बोकारो, खूंटी, गढ़वा, चतरा और लातेहार में दोपहर बाद बादल छाएंगे। वहीं फिर 10 और 11 मार्च के राज्य के विभिन्न हिस्सों में गर्जन के साथ बारिश की संभावना है। इस दौरान राजधानी रांची का अधिकतम तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। पारा शिक्षक झारखंड में पारा शिक्षकों का आंदोलन परमानेंट करने को लेकर जारी है। इस बीच सरकार के स्तर पर सभी पारा शिक्षकों के प्रशिक्षण से लेकर टेट पास करने की जानकारियां मांगी गई है। संभव है कि जल्द ही पारा शिक्षकों के बारे में मुख्यमंत्री Hemant Soren की सरकार कोई बड़े फैसले का ऐलान करे। जिले द्वारा विभिन्न स्तरों पर पारा शिक्षकों के संबंध में उपलब्ध कराए गए आंकड़ों में भिन्नता है। बता दें, ई विद्यावाणी पोर्टल पर पारा शिक्षकों के संबंध में कई जानकारियां गलत भी है। शरद पवार Hemant Soren की मुलाकात खास। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार रविवार को झारखंड आ रहे हैं। वे यहां मुख्यमंत्री Hemant Soren से मुलाकात करेंगे। इसकी प्रबल संभावना है कि वे मुख्यमंत्री से उनके मंत्रिमंडल में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की भागीदारी को लेकर बातचीत करेंगे। हालांकि राज्य में झामुमो नीत गठबंधन सरकार को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का समर्थन प्राप्त है। क्रिकेट के बाद गोपालन में धोनी को सर्वश्रेष्ठ पशुपालक सम्मान। क्रिकेट के मैदान पर अपने खेल से कई रिकॉर्ड बना चुके एम एस धोनी अब गोपालन में भी परचम लहरा रहे हैं। बता दें, क्रिकेट से संन्यास ले चुके माही अब खेती किसान पर ध्यान दे रहे हैं। उसी का नतीजा है कि रांची में चल रहे किसान मेला में उन्हें पूर्वी भारत के सर्वश्रेष्ठ गोपालक का सम्मान मिला है। बता दें, किसान मेला रांची के बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में आयोजित किया जा रहा है। नई दिल्ली में स्टेक होल्डर मीट में सीएम बोले, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि झारखंड में वो सभी आवश्यक एवं मूलभूत सुविधाएं मौजूद हैं जो एक उद्योग की स्थापना के लिए जरूरी है। यहाँ किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, कमी है तो सिर्फ उसे तराशने की, वैल्यू एडिशन करने की। राज्य में मौजूद संसाधनों का वैल्यू एडिशन कर पाए तो झारखंड देश के अग्रणी राज्यों की श्रेणी में खड़ा होगा और इसमें उद्योग जगत के लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। सरकार आपको आश्वस्त करती है कि आप झारखंड आए और उद्योगों की स्थापना करें।
सरकार आपके साथ है। सीएम शनिवार को नई दिल्ली के ताज पैलेस में आयोजित स्टेक होल्डर मीट में बोल रहे थे। मैट्रिक व इंटर के विद्यार्थियों को परीक्षा फॉर्म भरने का आखिरी मौका। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने विद्यार्थियों को रजिस्ट्रेशन व परीक्षा फॉर्म भरने का आखिरी मौका दिया है। बता दें, जैक के सचिव महीप कुमार सिंह ने जानकारी दिया है कि नौवीं व ग्यारहवीं कक्षा के विद्यार्थी पंद्रह मार्च तक अवश्य रजिस्ट्रेशन करा ले। वहीं मैट्रिक व इंटरमीडिएट के विद्यार्थी को परीक्षा फॉर्म भरने के लिए भी पंद्रह मार्च तक का मौका दिया गया है। इसके बाद अवसर नहीं दिया जाएगा। झारखंड के निजी अस्पतालों में टीका। झारखंड में कोरोना टीकाकरण के लिए चिन्हित सभी निजी अस्पतालों को 24 घंटे टीकाकरण की अनुमति दे दी गई है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने इस बाबत सभी सिविल सर्जन को पत्र लिखा है। उन्होंने लिखा है कि सभी योग्य निजी स्वास्थ्य संस्थानों को केवल कोविड नाइन्टीन के टीके तय कीमत पर उपलब्ध कराएँ। उन्हें लॉजिस्टिक यथा सीरीज, हब, कटर आदि उपलब्ध नहीं करवाना है। महिला दिवस पर झारखंड के तीन हजार सहिया की होगी स्वास्थ्य जांच। घर घर जाकर लोगों के स्वास्थ्य की जांच करने वाली सहियाओं की भी सेहत सुधरेगी। बता दें, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर लगभग तीन हजार सहिया की रक्तचाप, मधुमेह, हीमोग्लोबिन आदि की जांच होगी। अप्रैल माह से शेष सहिया की भी जांच होगी। बता दें, जांच के बाद जरूरत पड़ने पर उनका उपचार भी सुनिश्चित कराया जाएगा। यह कार्यक्रम सभी जिलों में आयोजित किया जाएगा। झारखंड में चौवालीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से 28, पूर्वी सिंहभूम दो, धनबाद तीन, बोकारो चार, पश्चिमी सिंहभूम दो, रामगढ़ तीन, देवघर एक, कोडरमा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार इक्यानवे है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या चार सौ इकसठ है। भारत में अठारह हज़ार छः सौ चौरासी नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख संतावन हज़ार सात सौ इक्यानवे है। वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या एक लाख इक्यासी हज़ार छः सौ चौवालीस है। गाँवों में भी बढ़ रहा लिंग चयन, अल्ट्रासाउंड क्लिनिकों पर निगरानी। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि प्रसव पूर्व लिंग चयन के कारण कन्या भ्रूण हत्या देश के लिए चुनौती बन गई है। विशेषकर शहरी क्षेत्रों में यह अधिक फल फूल रहा है। बता दें, मंत्री शनिवार को पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट के अनुपालन को लेकर गठित राज्य पर्यवेक्षण बोर्ड की बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रसव पूर्व लिंग चयन अब शहरी क्षेत्रों तक ही सीमित नहीं रह गया, बल्कि अब यह ग्रामीण परिवेश में भी अपनी जगह गहराई से बनाने लगा है। आयुष चिकित्सकों को खुशखबरी। स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के अधीन झारखंड राज्य आयुष स्वास्थ्य सेवा संवर्ग के आयुष चिकित्सकों को गतिशील सुनिश्चित वृद्धि उन्नयन योजना से संबंधित प्रस्ताव को मुख्यमंत्री Hemant Soren ने स्वीकृति दे दी है। अब इस प्रस्ताव पर मंत्रिमंडल की मंजूरी ली जाएगी। ज्ञात हो कि आयुष चिकित्सकों को गतिशील सुनिश्चित वृद्धि उन्नयन योजना के तहत वार्षिक व्यय भार लगभग एक करोड़ आठ लाख एक हजार छः सौ अस्सी रुपये पड़ेगा।
आदिवासी छात्रों के ड्रॉप आउट दर और कारणों पर होगा शोध। मोराबादी स्थित डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्थान ग्रामीण एवं शहरी स्कूलों में आदिवासी विद्यार्थियों का ड्रॉप आउट दर और उसके कारण का पता लगाएगा। यह देखा गया है कि कक्षा पाँच के बाद आदिवासी छात्रों का ड्रॉप आउट दरें दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। इसमें ग्रामीण और शहरी इलाका दोनों शामिल हैं। संस्थान इन्हीं कारणों का पता लगाएगा ताकि ड्रॉप आउट का आंकड़ा कम किया जा सके। किसानों को उत्पादों का उचित मूल्य नहीं मिलना दुख की बात, विधानसभा अध्यक्ष। किसानों को उनके उत्पादों का उचित मूल्य नहीं मिलना दुख की बात है, इस पर ध्यान देने की जरूरत है। किसानों को श्रम का उचित मूल्य मिलना चाहिए। सरकार किसानों को उचित मूल्य के लिए बाजार भी उपलब्ध कराए। उक्त बातें विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने बीएयू में आयोजित पूर्वी क्षेत्र प्रादेशिक एवं एग्रोटेक 2021 किसान मेला में कही। हजारीबाग में पेट्रोल के कारण केरोसिन में हो रहा था विस्फोट। हजारीबाग जिले के सदर प्रखंड क्षेत्र के कुछ गांवों में केरोसिन तेल से हुए विस्फोट मामले में पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, इस विस्फोट में हजारीबाग में चार लोगों की मौत के बाद से जांच कर रही मुफस्सिल थाना की पुलिस ने आरोपित टैंकर चालक व उनकी निशानदेही पर रांची जिले के ओरमांझी निवासी एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक केरोसिन में पेट्रोल की मौजूदगी के कारण घटना हुई है। शराबी पिता ने तीन माह के बच्चे को पटक कर मार डाला। रांची के नगरी थाना क्षेत्र के केसारो गांव में बीती रात एक पिता ने अपने साढ़े तीन माह के बच्चा को पटक कर मार दिया और फरार हो गया। बता दें, घटना की जानकारी मिलते ही शनिवार की सुबह नगरी पुलिस तुरंत घटनास्थल पर पहुंची और मृतक बच्चे का पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया है। अब नक्सलियों के पास डायरेक्शनल जुगाड़। पश्चिमी सिंहभूम के टोकलो थाना क्षेत्र स्थित लांजी जंगल में सुरक्षा बलों के खिलाफ नक्सलियों ने जिस हथियार का इस्तेमाल किया उसे डायरेक्शनल बताया गया है। बता दें, यह एक तरह का जुगाड़ लॉन्चर है जिसे चलाने के लिए मानव बल की जरूरत नहीं, बल्कि लैंड माइंस की तरह ही दूर बैठे तार की मदद से नक्सली इसका संचालन कर सकते हैं। इसकी खासियत है कि इसे सिर्फ जमीन में ही नहीं लगाया जा सकता, बल्कि पेड़ों और पहाड़ों पर भी लगाया जा सकता है। राज्य के 700 रेजिडेंट डॉक्टरों की मांगे पूरी नहीं तो आठ से हड़ताल। एरियर भुगतान की मांग को लेकर पिछले पाँच दिनों से काला बीला लगाकर काम कर रहे राज्य भर के करीब 700 रेजिडेंट डॉक्टर सोमवार से हड़ताल पर रहेंगे। रिम्स के पूर्व जेडीए अध्यक्ष डॉक्टर अजीत ने बताया कि शाम को इसकी लिखित सूचना रेजिडेंट डॉक्टरों की ओर से रिम्स निदेशक को भी दे दी जाएगी।
झारखंड के बीच बाजार में लूट पीट जाती है अठहत्तर प्रतिशत युवतियाँ। महिला हिंसा को लेकर झारखंड में आंकड़े चौंकाने वाले हैं। बता दें, यहाँ युवतियों से दुष्कर्म, हत्या से लेकर डायन बिसाही तक में बेखौफ अपराध दर्ज किए जाते रहे हैं। महिला हमेशा से हिंसा की बलि चढ़ती रही है। बता दें, पिछले एक साल में राज्य के 1400 से अधिक दुष्कर्म या सामूहिक दुष्कर्म के मामले दर्ज किए गए हैं। महिला अधिकारों के प्रति आवाज़ उठाने वाली एक संस्था ब्रेक थ्रू की ओर से जारी की गई स्टडी रिपोर्ट में कहा गया है कि सार्वजनिक स्थानों, पब्लिक पैलेस पर अठहत्तर पॉइंट चार प्रतिशत महिलाओं ने किसी न किसी रूप से हिंसा झेली है। वहीं अड़तीस दशमलव पाँच प्रतिशत महिलाएँ ऐसी जगहों पर अपने आप को अकेला पाकर ऐसी हिंसा को चुपचाप सह गई। शिक्षकों का मनचाहा ट्रांसफर। झारखंड में तबादले में अब मनमानी नहीं चलेगी। बता दें, पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए तबादला अब पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन होगा। यह पहल स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने की है। विभाग ने प्रारंभिक, माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक शिक्षकों के तबादले के लिए पहली बार पोर्टल तैयार किया है। शीघ्र ही इसकी लॉन्चिंग हो सकती है। फिलहाल पोर्टल की टेस्टिंग चल रही है। मुख्यमंत्री Hemant Soren इसी माह इस पोर्टल की लॉन्चिंग कर सकते हैं। महिला दिवस पर राज्यपाल 120 महिलाओं को करेंगी सम्मानित। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर संस्था माही केयर फाउंडेशन की ओर से समाज के हर क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाली महिलाओं को सम्मानित किया जाएगा। बता दें, 8 मार्च को रांची विश्वविद्यालय के दीक्षांत मंडप में दिन के दो बजे सम्मान समारोह का आयोजन होगा। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू के अलावा रांची सांसद संजय सेठ, रांची विधायक सीपी सिंह मौजूद रहेंगे। बता दें, कुसुमी देवी समेत 120 महिलाओं को सम्मानित किया जाएगा। पॉलिटिक्स का राज पूछ रहे बीजेपी विधायक। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र में मुख्य विपक्षी दल बीजेपी सरकार के खिलाफ हमलावर है। बता दें, हर दिन सदन के अंदर बीजेपी विधायकों के तेवर इसके उदाहरण हैं। सदन के अंदर नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी खाली है और इस खाली कुर्सी ने सदन के अंदर बीजेपी के कुछ विधायकों को खुद की राजनीतिक चमकाने का मौका दे दिया है। बता दें, नियोजन नीति से लेकर गिरती कानून व्यवस्था के मुद्दे पर बीजेपी के विधायक सत्ता पक्ष को घेरने में लगे हुए हैं। सरकार की नीति के चलते जगुआर से अलग हो रहे पुलिस जवान। झारखंड का एकमात्र फोर्स जो अपने दम पर नक्सलियों से लोहा लेने का मुद्दा रखता है, आज सरकार की उपेक्षा का शिकार है। बता दें, जवानों का मनोबल नक्सली हमले में शहीद होने से नहीं बल्कि सरकार की नीति से गिर रहा है। हाल यह है कि 4022 की स्ट्रेंथ वाली झारखंड जगुआर में अब महज पच्चीस सौ ही जवान रह गए हैं। आईजी और डीआईजी के पद खाली होने से भी स्पेशल टास्क फोर्स का नेतृत्वकर्ता भी कोई नहीं है। इस कारण जवान खुद को अनाथ समझ रहे हैं।
रांची में पानी संकट दूर करने के लिए हर प्रखंड में बनेगा कंट्रोल रूम। गर्मी में होने वाले पेयजल संकट से निपटने के लिए प्रशासन ने तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, पेयजल विभाग को उपायुक्त ने संकट से निपटने के लिए अभी से इंतजाम शुरू करने के लिए कहा है। इसके तहत जिला मुख्यालय से लेकर प्रखंड मुख्यालय तक कंट्रोल रूम बनाया जाएगा। कंट्रोल रूम बनाने और इसकी निगरानी के लिए अधिकारियों को प्रतिनियुक्त किया जाएगा। मॉडल पेपर जारी नहीं होने से परेशान है विद्यार्थी। दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के लिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की ओर से मॉडल पेपर जारी किया गया है, लेकिन बारहवीं के लिए आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स तीनों ही संकाय में भाषा विषयों के पेपर अभी तक जारी नहीं किए गए हैं। इसके अलावा कला संकाय में भी कई विषयों के मॉडल पेपर अभी तक जारी नहीं किए गए हैं। इससे विद्यार्थियों के साथ शिक्षक भी चिंतित हैं। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.